हेलो गाइज, कैसे हैं आप सब? अच्छे होंगे, अच्छे से आपकी तैयारी चल रही होगी। इसी कामना के साथ में अगली क्लास आपके लिए हम लेकर आए हैं यहाँ पर तत्पुरुष समास के अंतर्गत समानाधिकरण तत्पुरुष समास। यानी कि हमने आपको पहले कहा कि भाई समानाधिकरण तत्पुरुष समास जो है इसका दूसरा नाम है कर्मधारय समास। यानी कि आज की क्लास में हम जानने वाले हैं कर्मधारय समास। हम आपको यहाँ जो मोस्ट होगा एग्जाम के हिसाब से वो आपको बता दिया जाएगा दोस्तों। जो आपके पुराने पेपर्स में आपके सवाल आ चुके हैं और जो आने वाले पेपर में आपके सवाल आ सकते हैं वो सारा कुछ मैटर यहाँ आपको हम उपलब्ध करवाएंगे। आज हमारा पूरा प्रयास रहेगा, आज और कल में संपूर्ण आपका सिलेबस कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद में टेस्ट सीरीज में लेकर आ रहा हूँ बहुत जल्द। उसके बाद में मैं एक क्लास ऐसी रखूँगा जिसमें मैं आपको सारे टॉपिक के बारे में एक मैराथन क्लास के रूप में आपको बता दूंगा, जो मेन मेन बात होंगी, एक प्रकार से पूरा का पूरा रिवीजन हो जाएगा आपका दोस्तों। तो चलिए दोस्तों आज की क्लास शुरू करते हैं। देखिए टॉपिक डालेंगे आप समानाधिकरण तत्पुरुष, या फिर आप पहले लिख लें कर्मधारय समास। तो टॉपिक में डालें कर्मधारय समास। फिर हमने कहा कि भाई इसका दूसरा नाम और है, हमने पहले भी बता दिया है कि भाई तत्पुरुष का भेद कर्मधारय है और कर्मधारय का ही भेद आपका द्विगु समास होता है। तो यहां पर हम लिख लेंगे समानाधिकरण तत्पुरुष समास। समानाधिकरण तत्पुरुष समास जो है हमारा, उसी का नाम है कर्मधारय समास। अब देखिए सबसे मेन बात यह है कि भाई कर्मधारय समास होता कहां पर है। मैं यहां पर आपको वो ही कंडीशन बताऊंगा और एक ट्रिक आपको मैं समझा दूंगा जिससे कि आप आराम से इसको सही कर सकोगे, गलत नहीं होगा आपका सवाल। देखिए मित्रों यहां पर सिर्फ और सिर्फ तीन बात मैं आपको बताऊंगा। तीन तरह के प्रश्न आपके यहां पर आ सकते हैं और तीन तरह के जो सवाल बनेंगे वो मैं आपको उदाहरण से समझा दूंगा कि किस तरह सवाल आपके इसमें बन सकते हैं। एक इसमें महत्वपूर्ण बात और होती है, ठीक है, वो क्या है वो जानेंगे, लेकिन उससे पहले हम ये जानेंगे कि इसकी पहचान क्या होती है, इसे हम कैसे समझ सकते हैं। तो उसके लिए आप नोट कर सकते हैं। मैं यहां पर दोस्तों दो बात बता रहा हूं आपको मुख्य रूप से। तो सबसे पहले आप नोट करें, उसके बाद में हम उसको समझेंगे। लिखो विशेषणवाची शब्दों का, लिखिए इसमें जो मेन तथ्य हैं वो आपको लिखना है। विशेषणवाची शब्दों का विशेष्यवाची शब्दों के साथ समास होता है, ठीक है। एक बात तो ये लिखनी है, विशेषणवाची शब्दों का विशेष्यवाची शब्दों के साथ समास होता है। अब इसमें देखें एक बात और लिखेंगे साथ में ही, इसमें साधारणतया, साधारणतया इसमें साधारणतया पूर्व पद विशेषण और उत्तर पद विशेष्य होता है। देखिए यहां पर मेन जो बात है वो मैंने यहां पर आपके सामने रखी। एक तथ्य तो आपका ये हो गया बच्चों, विशेषणवाची शब्दों का विशेष्यवाची शब्दों के साथ समास होता है। एक तथ्य तो ये हो गया हमारा, यानी एक तरीका तो ये हो गया। इस तरह के प्रश्न हमारे आ सकते हैं, इस तरह के उदाहरण हमसे पूछे जा सकते हैं। इसमें क्या होगा, एक तरफ आपका विशेषण शब्द, शब्द होगा और दूसरी तरफ आपका विशेष्य शब्द होगा। अब विशेषण और विशेष्य तो आप सब जानते होंगे, फिर भी मैं थोड़ा सा आपको समझा देता हूं। विशेषण का मतलब होता है बच्चों किसी की विशेषता, सीधी सीधी भाषा में यदि समझें तो, और जिसकी विशेषता होती है उसे हम विशेष्य कहते हैं। जैसे मैं यहां नीचे लिख करके थोड़ा सा इसको अच्छे से समझा देता हूं। देखिए विशेषण और विशेष्य, देखो हम कह रहे हैं कि भाई विशेषण का मतलब होता है विशेषता, किसी का गुण, कोई भी क्वालिटी, वो है आपका विशेषण। अब जिसका विशेषण है, जिसका कोई गुण है, जिसकी कोई विशेषता है, वो है विशेष्य। वो क्या है? विशेष्य। जैसे हमने कहा लंबा आदमी, हमने कहा लंबा आदमी। अब यहां पर लंबा कौन है? अब विशेषता क्या है इसमें, क्वालिटी क्या है बताइए, गुण क्या है? लंबा होना, ये एक विशेषता है लंबा होना। तो जो विशेषता है वो विशेषण कहलाता है और जिसकी विशेषता है वो विशेष्य कहलाता है। तो आदमी की विशेषता है तो आदमी विशेष्य होगा और यहां पर विशेषण लंबा होगा। इसके अलावा हमारा एक उदाहरण है कृष्ण सर्प है। देखो बहुत ही एक प्रसिद्ध उदाहरण है और मोस्ट उदाहरण है। अब देखो कृष्ण यानी काला होता है बच्चों, कृष्ण यानी काला और सर्प यानी सांप होता है। अब देखो यहां आप समझ जाएंगे इस बात को, हम कह रहे हैं कि भाई यहां जो विशेषता है, जो गुण है, वो विशेषण है। तो आप खुद ही बताइए कि यहां पर विशेषता क्या है, तो काला विशेषता है, तो यहां पर कृष्ण जो है हमारा शब्द, ये विशेषण हो जाएगा। और किसका है ये गुण, किसकी विशेषता है, वो हमारा विशेष्य होता है। तो यहां पर हमारा जो सर्प है ये हमारा विशेष्य हो जाएगा। इस तरह से ये बात आप समझ गए होंगे बच्चों, क्लियर है सबके। अब इसमें कभी भी कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। देखो यहां पर लिखा भी है हमने, इसमें साधारणतया पूर्व पद विशेषण का होता है और उत्तर वाला पद जो होगा बाद वाला, वो विशेष्य पद मिलेगा आपको अधिकतर उदाहरणों में, ठीक है ना। ऐसे आप समझ सकते हैं इसको मोटा मोटा। देखिए यहां पर उदाहरण है हमारा कृष्ण सर्प है, ठीक है, कृष्ण सर्प है यानी काला सांप। अब यहां पर देखेंगे हमने कहा कि भाई पूर्व पद विशेषण होगा, तो ये हमारा विशेषण है, देख लो आप यहां पर और भी उदाहरण मिलेंगे उनमें सब में मिलेगा आपको। और हमने कहा कि उत्तर पद विशेष्य होगा, तो ये आपका विशेष्य रहा। तो ये पहला तरीका हो गया हमारा कर्मधारय समास का। अब इसके बहुत सारे उदाहरण हमारे हो सकते हैं, ठीक है। अब दूसरा तरीका और क्या हो सकता है वो भी नोट कर लीजिए आप साथ में। नंबर दो पे लिखेंगे बच्चों उपमानवाची, उपमानवाची शब्दों का उपमेयवाची शब्दों के साथ समास होता है, ऐसे आप लिख लेंगे। उपमानवाची शब्दों का उपमेयवाची शब्दों के साथ समास होता है। उपमानवाची शब्द जो होते हैं बच्चों वो पहले रखे जाते हैं, इसको भी नोट कर लें। उपमानवाची शब्दों का पूर्व प्रयोग होता है, देखो प्रयोग होता है। तो इस तरह से बच्चों यहां पर हमने आपको लिखा है कि उपमानवाची शब्दों का उपमेयवाची शब्दों के साथ, ठीक है ना, क्या होता है, समास होता है। इससे पहले हमने विशेषण विशेष्य बताया था और यहां पर हम बता रहे हैं उपमान यदि उपमेय, उपमान उपमेय की स्थिति रहती है तब भी वहां हमारा समास कर्मधारय समास हो जाएगा। जैसे घन एव श्याम है, ठीक है, घन एव श्याम है, घन, घन का मतलब क्या होता है, बादल, बादल की तरह श्याम है। तो इस तरह यहां पर विशेषण विशेष्य नहीं है, बल्कि यहां उपमान उपमेय है। मैं और उदाहरण आपके सामने रखूंगा बहुत सारे, तो वहां आप आराम से इस चीज को समझ सकोगे कि उपमान उपमेय की स्थिति कैसी होती है। फिर इसमें हमने लिखा कि उपमानवाची जो शब्द रहेगा हमारा वो पहले रखा जाएगा बच्चों, ऐसे आप समझ सकते हैं। तो हमने लिखा घन एव श्याम है तो बराबर बन जाएगा घन श्याम है। अब यहां पर श्याम जो है काला, उसकी विशेषता घन से कर रहे हैं, यानी उसकी तुलना, विशेषता नहीं तुलना हो रही है। तो जो कृष्ण है उसकी तुलना किससे कर रहे हैं, बादल से कर रहे हैं। तो यहां पर बच्चों जो घन है, बादल है हमारा, वो क्या है, उपमान है। क्या है, उपमान है। और किसके साथ कर रहे हैं, कृष्ण के साथ में। तो यहां पर जो कृष्ण हुआ वो उपमेय हुआ आपका, क्या हुआ, उपमेय हुआ। इस तरह से आप इस चीज को समझ सकते हैं। एक उदाहरण जैसे हमने कहा कि चंद्र है एव मुखम, चंद्र है एव मुखम, तो यहां मतलब हो गया कि चंद्र के समान मुख, चांद के समान मुख, ठीक है ना, उपमान उपमेय समझा रहा हूं मैं आपको। चांद के समान मुख तो बन जाएगा चंद्रमुखम, क्या बनेगा, चंद्रमुखम। अब यहां पर जो मुख है हमारा, इस मुख की तुलना चांद से कर रहे हैं। अब चांद तो हो नहीं सकता ना, तुलना ही तो करेंगे भाई, <laughs> ठीक है ना। तो मुख कैसा है, चांद की तरह है। किसी का मतलब चेहरा बहुत सुंदर है, अच्छा दिख रहा है, तो हम चांद से तुलना कर रहे हैं उसकी। तो मुख चांद की तरह है, तो मुख हमारा उपमेय है, क्योंकि मुख की हम तुलना कर रहे हैं और किसके साथ कर रहे हैं, वो उपमान है हमारा, ऐसे आपको समझना है। तो यहां पर चांद जो है वो उपमान है और मुख उपमेय है। ठीक है बच्चों, क्लियर है। तो दो बात मैंने आपको यहां समझा दी है कि विशेषण विशेष्य रहेगा तब भी कर्मधारय समास होगा, और उपमान उपमेय रहेगा तब भी आपका कर्मधारय समास होगा। ये दो बात आपको समझनी है बच्चों बस। इसके बाद में एक प्रकरण और रहता है इसके अंदर, उसको भी आप नोट कर लीजिए, लिख लीजिए। रूपक अलंकार की स्थिति में लिखो, रूपक अलंकार की स्थिति में इव के स्थान पर एव का प्रयोग करते हैं इसमें बस। जब रूपक स्थिति रहेगी यानी रूपक अलंकार की कंडीशन जहां पर रहेगी तो वहां पर जो हम समास करेंगे तो वहां इव का प्रयोग नहीं करके हम एव का करेंगे बस। इसका आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है। अब ये तो हो गई सामान्य सी बातें बच्चों। तीन तथ्य मैंने आपके सामने रखे हैं, विशेषण विशेष्य का, उपमान उपमेय का और रूपक अलंकार की कंडीशन रहती है तो इव की जगह एव करना है आपको, बस होगा कर्मधारय समास ही। अब इसमें एक चीज और आपको समझनी है, वो है विग्रह। इसमें हम विग्रह किस तरह से करते हैं उसको थोड़ा सा आप समझ लीजिए बस, इसको नोट करिए, फिर हम विग्रह पर चर्चा करते हैं। ज्यादा बड़ा इसमें प्रकरण नहीं है, छोटा हमारा ये टॉपिक रहेगा, लेकिन जो कुछ मैं बताऊंगा आपको वो सॉलिड बताऊंगा, एकदम मोस्ट बताऊंगा, एग्जाम में जरूर छपेगा। पेपर देने के बाद देख लेना, पुराने पेपर देख लेना, ठीक है, कोई भी आप एग्जाम में प्रश्न देख सकते हैं, ठीक है बच्चों। चलिए आगे हम विग्रह समझ। चलिए बच्चों, अब विग्रह का तरीका आपको हम बताते हैं। यहां पर आप लिख सकते हैं विग्रह का तरीका, जो हमारा विग्रह होगा इसमें उसका क्या तरीका रहता है उसको समझना बहुत जरूरी है। तो यहां पर आप नोट करेंगे, सबसे पहली बात लिखेंगे विशेषण, ठीक है, विशेषण रहेगा सबसे पहले, इसके बाद में च और असौ, च असौ। मैं आपको तरीका बता रहा हूं, रट्टा लगाने की आवश्यकता नहीं है। इसके बाद में तद और फिर रहेगा विशेष्य। ये हमारी एक प्रोसेस रहेगी इसमें, किसकी, विग्रह की, यानी विशेषण हमारा जो शब्द रहेगा वो पहले रखा जाएगा, उसके बाद में च असौ, यानी च असौ या चासौ भी कह सकते हो आप इसको, ऐसे भी लिख सकते हैं चासौ, ठीक है, अलग अलग लिखना चाहोगे तो च असौ ऐसा भी हमारा हो सकता है। और एक होगा हमारा तद, ये तद कब होगा, च असौ कब होगा, ये आपको समझना है। और लास्ट में हमारा बाद में जो रहेगा वो विशेष्य के रूप में रहेगा, किसमें रहेगा, विशेष्य के रूप में। अब यहां पर समझने वाली बात यह है कि च असौ कब रहेगा और तद हमारा कब रहेगा, बस। तो मैं इसको शॉर्ट में आपको समझा देता हूं, देखिए लिख लीजिए आप, यहां पर नोट कर लीजिए आप, विशेष्य लिखो, विशेष्य पुल्लिंग या स्त्रीलिंग में होने पर, ध्यान रखना इस चीज को, जो हमारा विशेष्य होगा, अब विशेष्य की आपको पहचान करनी है कि विशेष्य कौन है। पहले ही हमने आपसे बता दिया कि भाई इसमें जो विशेषणवाची हमारा शब्द है वो पहले रखा हुआ दिखेगा आपको, यानी पहले मिलेगा, सीधी सी बात है, और बाद में जो दिखेगा वो विशेष्य है। तो बाद वाला जो हमारा पद है उस बाद वाले पद में आपको देखना है कि यदि पुल्लिंग है या स्त्रीलिंग है, दोनों में से कोई भी है, तो आप क्या करेंगे भाई, यहां पर आप च असौ ऐसा प्रयोग करेंगे, च असौ, ठीक है, च असौ ऐसा आप लिखेंगे, या चासौ भी लिख सकते हैं। क्या लिखेंगे, च असौ या चासौ ऐसा आप लिख सकते हैं, ठीक है। अब इसके बाद में यदि हमारा विशेष्य नपुंसक लिंग में हुआ, यदि हमारा विशेष्य नपुंसक लिंग में हुआ तो आप क्या करेंगे भैया, तद करेंगे, तद क्या करेंगे, तद करेंगे। ये आपको दो बात यहां समझनी है विग्रह से रिलेटेड, और पहले ही मैंने बता दिया है, ठीक है। अब इसमें एक चीज और लिख लो आप, उपमान पद के साथ में, उपमान पद के साथ में इव शब्द का प्रयोग किया जाता है। इसका प्रयोग किया जाता है इव का, यानी उपमान पद के साथ में जब उपमान उपमेय की कंडीशन रहेगी तो हम इव का प्रयोग करेंगे। इसके अलावा विशेषण विशेष्य की कंडीशन रहेगी तो हमने कहा कि भाई विशेष्य पुल्लिंग या स्त्रीलिंग में से कोई भी है तो चे असौ का प्रयोग करेंगे, और नपुंसक लिंग में है तो फिर यहाँ तद का प्रयोग करेंगे। और नीचे कहा कि उपमान पद के साथ में हम इव का प्रयोग करेंगे, और रूपक अलंकार की स्थिति है तो इव को हटा करके एव का प्रयोग करेंगे। ये सारी बातें हमारी हो जाती हैं जो इसमें आपको ध्यान रखनी है। क्लियर है? अब अब कोई प्रॉब्लम आपको नहीं आ सकती बच्चों, ठीक है। जो आपके स्तर के हिसाब से है वो मैंने एकदम अच्छे से यहां पर उसको समझा दिया है। अब आपका सवाल गलत नहीं हो सकता, इस बात की गारंटी हो जाती है, ठीक है बच्चों। और यही तो हमें चाहिए और यही तो आप भी चाहते हो। तो पूरा वीडियो देखिए जरूर, और चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर कर लो, क्योंकि आगे भी बहुत कुछ मिलने वाला है आपको दोस्तों यहाँ पर। तो चलिए मित्रों, अब हम यहाँ पर उदाहरण समझते हैं। इसको मैं साफ कर देता हूं। अब हम उदाहरण जानते हैं इसके लगातार, ठीक है। मैं सबके उदाहरण लगातार रखूंगा। यहां पर सबसे पहले मैं विशेषण विशेष्य के उदाहरण आपके सामने रखूंगा, उसके बाद मैं उपमान उपमेय के उदाहरण समझाऊंगा, उसके बाद मैं इव की जगह एव कहां होता है वो उदाहरण मैं आपके सामने रखूंगा। चलिए चलिए बच्चों, अब हम इसके उदाहरण समझ लेते हैं। देखिए जो मोस्ट है आपके एग्जाम के लिए, बस सुन लेना, एक, एक दो बार देख लिया सुन लिया तो याद हो जाएगा, ऐसा कोई बड़ा काम नहीं है। फटाफट उदाहरण लिखेंगे यहां से। नंबर एक उदाहरण है हमारा जो सबसे मोस्ट है और प्रसिद्ध है, लिखिए पीतम, पीतम च अंबरम, पीतम च तद अंबरम। देखिए बच्चों, हमने अभी अभी कहा कि जो बाद वाला पद है हमारा, उस बाद वाले पद को आपको देखना है। यानी बाद वाले पद का मतलब हमने कहा कि भाई विशेष्य, विशेष्य यदि पुल्लिंग है या स्त्रीलिंग है तो आपको क्या करना होगा बच्चों, हमने कहा कि पुल्लिंग या स्त्रीलिंग है तो चे असौ लिखना होगा, चे असौ। अब यहां अंबरम है, पुल्लिंग भी नहीं है, स्त्रीलिंग भी नहीं है, नपुंसक लिंग है, तो नपुंसक लिंग में होने पर हमने कहा कि तद लिखना होगा, तद। तो आप लिखेंगे पीतम च तद अंबरम, पीतम च तद अंबरम। इस तरह से हमारा विग्रह हो जाएगा ये, क्योंकि विग्रह भी पूछा जा सकता है, तो इस तरह से आपको ध्यान रखना होगा। अब पीतम ले लेंगे इधर से और इधर से अंबर ले लेंगे, तो पीत और अंबर को जोड़ देंगे तो बना लेंगे पीतांबरम, बन जाएगा पीतांबरम। क्या बनेगा बताइए? पीतांबरम, ऐसे बन जाएगा कि नहीं बताओ? पीतांबरम। क्लियर। ऐसे हमारा दूसरा उदाहरण देखिए, दूसरा उदाहरण भी हमारा इसी से रिलेटेड है। देखो रक्तम, रक्तम च, रक्तम च तद, कमलम। अब यहाँ कमलम जो शब्द है ये भी हमारा नपुंसकलिंग का है, इसीलिए हमने इसका प्रयोग किया है। तो रक्तम च, रक्तम च तद कमलम। अब रक्त यानी लाल होता है, कमल होता है, तो यहाँ पर कमल कैसा है? लाल है। कमल कैसा है भैया? लाल। यहाँ अंबर कैसा है? पीला। तो यहाँ विशेषण विशेष्य हुआ कि नहीं बताइए भाई। यहाँ पर कमल कैसा है? लाल कमल है, तो कमल की विशेषता लाल है, तो रक्त हमारा विशेषण है और कमल हमारा विशेष्य है। हमने कहा कि बाद में विशेष्य मिलेगा और पहले विशेषण मिलेगा। तो यहां पर बना लो रक्त और कमल को जोड़ करके रक्त कमलम बन जाएगा। क्या बनेगा बच्चों? रक्त कमलम। बताओ इसमें कोई दिक्कत है क्या? आराम से पहचान जाओगे। अब उदाहरण आपके सामने आ गया कि रक्त कमलम इत्यत्र कह समास है, तो आप देख लेना कि रक्त और कमल, कमल की विशेषता है रक्त, इसका मतलब विशेषण विशेष्य की बात है, कर्मधारय होगा। या पूछ लिया कि निम्न में से कौन सा उदाहरण कर्मधारय का नहीं है, या निम्न में से कौन सा उदाहरण कर्मधारय का है, ठीक है। या फिर पूछ लिया कि पीताम्बरम इसका क्या विग्रह होगा, या विग्रह देकर के पूछ लिया कि बराबर क्या रूप बनेगा, कैसे भी सवाल बन सकता है। बस इसके बाद में आगे चलिए, आगे लिखेंगे जो सबसे फेमस उदाहरण है, कृष्ण है च असौ, कृष्ण है च असौ सर्प है। देखिए, देखो बच्चों, यहां पर कृष्ण है च असौ सर्प है। अब यहां हमने कहा कि भाई बाद वाला पद देखना है तो बाद वाला पद सर्प है। अब सर्प है जो पद है वो पुल्लिंग है। हमने कहा कि पुल्लिंग और स्त्रीलिंग यदि हुआ तो आप क्या करेंगे, च असौ जोड़ेंगे, तो यहां पर पुल्लिंग मिल गया तो आपको च असौ जोड़ देना है। जोड़ दिया हमने। अब देखो लिख लेंगे इधर से कृष्ण और सर्प है, यानी देखो सर्प कैसा है, काला, तो सर्प की विशेषता है ये, ठीक है। तो ये हमारा विशेषण हो गया और ये हमारा विशेष्य हो गया। इस तरह से आगे लिखेंगे आप वीर है च असौ पुरुष है। अब कोई पुरुष है भाई बहुत वीर है, कोई पुरुष है बहुत वीर है, हमने कहा वीर पुरुष, हमने कहा कायर पुरुष, हमने कहा डरपोक पुरुष। डरपोक, कायर, वीर, ये सब विशेषण है। क्या है? विशेषण है, क्योंकि ये विशेषता है सब। अब जिसकी भी विशेषता है वो विशेष है। तो हमने कहा कि पुरुष कैसा है, वीर, तो यहां पर देखो पुरुष तो विशेष्य है और ये विशेषण है, तो विशेषण विशेष्य मिल गया, इसका मतलब कर्मधारय हो जाएगा भैया, होगा कि नहीं? तो यहां पर बन जाएगा वीर पुरुष है। क्या बनेगा बच्चों बताइए? वीर पुरुष है। अब देखो आगे है हमारा उदाहरण, सारे उदाहरण मोस्ट बता रहा हूं मैं। नीलम च, नीलम च तद उत्पलम, उत्पलम। अब बताओ यहां क्या बनेगा भाई? उत्पल यानी कमल होता है बच्चों, उत्पल का मतलब कमल होता है, नीलम यानी नीला होता है, तो नीला कमल, कमल कैसा है? नीला, तो विशेषण विशेष्य मिल गया, तो नील और उत्पल में आप क्या करेंगे? संधि, क्योंकि नील है और उत्पल है तो ऊ मिल रहा है, तो आप कर लेंगे गुण करके ओ, तो बना लेंगे नी लोत पलम, नीलोत्पलम, इस तरह से बनता है ये, ठीक है। रट्टा लगाने की आवश्यकता नहीं है, समझने पे जोर देना है। इसके बाद में आगे उदाहरण लिखेंगे, महान च असौ, महान च असौ आत्मा, महान च असौ आत्मा। अब बच्चों यहां पर आत्मन शब्द पुल्लिंग के अंतर्गत आता है, इसलिए हमने आत्मा के साथ में च असौ जोड़ा है। अब यहां पर लिख लेंगे महान, और महान में से महा और आत्मा इधर महात्मा। अब महात्मा में कौन सा समास है? अच्छा महान है जिसकी आत्मा, ऐसा नहीं बोलेंगे, ठीक है। देखो हाँ ऐसा बोल सकते हैं। अब देखो एक बात और मैं समझा, थोड़ा सा ये बोलने में आ गया, इसलिए समास विग्रह पर डिपेंड करता है बच्चों। किस पर? विग्रह पर। जैसा हम विग्रह करेंगे समास बदल जाता है। जैसे हमने यहां कहा कि महान च असौ आत्मा, महान आत्मा। अब महान आत्मा यहां पर विशेषण और विशेष्य की जो बात आ रही है, इसलिए यहां पर हमारा कर्मधारय हो रहा है। अब इसी को यदि हम विग्रह अलग तरीका से कर दें तो यहां पर बहुव्रीहि भी हो सकता है। जैसे महान है आत्मा जिसकी ऐसा वह, ऐसा यदि हमने बोला तो वहां हमारा बहुव्रीहि समास हो जाएगा। ऐसे विग्रह पर डिपेंड करता है समास। इसके बाद में आगे और उदाहरण लिख सकते हैं आप। इसमें एक और उदाहरण लिखेंगे बच्चों, जैसे कि महान चे असौ, महान चे असौ, महान चे असौ पुरुष है, पुरुष है तो यहां बन जाएगा महापुरुष है, महापुरुष है, इस तरह से बन जाएगा बच्चों महापुरुष। क्या हो गया? महापुरुष है। अब देखो ये हमारे सारे के सारे उदाहरण बच्चों आप देख रहे हैं, इनमें विशेषण विशेष्य आपको मिल रहा है सभी में। आप देख लो, यहां देखो पीतांबरम रक्त कमलम कृष्ण सर्प है, वीर पुरुष है, नीलोत्पलम महात्मा महापुरुष है। इनमें से कोई भी उदाहरण आपके एग्जाम में आ जाएगा, ठीक है ना। अब ये हमारा हो गया विशेषण विशेष्य वाला मामला। अब अगली कंडीशन हम देखते हैं। देखो उपमान उपमेय से रिलेटेड मैं आपको बता रहा हूं। आगे लिखेंगे आप आठ नंबर डाल करके, घन घन एवं श्याम है, घन एवं श्याम है। अब यहां पर देखेंगे बच्चों आप, देखो घन है और इधर श्याम है। अब देखो यहां तुलना हो रही है कि घन एव का मतलब होता है की तरह, की तरह, एव यानी क्या होता है बच्चों, की तरह है या के समान। एव का मतलब की तरह या के समान, आपको यहां पर ध्यान रखना है। अब यहां पर देखिए बच्चों, उपमान और उपमेय की बात यहां पर आ रही है। एक तो उपमान और एक आपका उपमेय। देखिए अब यहां पर घन एवं श्याम है। अब ये कह रहे हैं कि घन एवं यानी घन की तरह श्याम है। घन यानी क्या होता है? घन का मतलब बादल होते हैं। जब बादल आप, आपने देखे होंगे मंडराते हुए, जब बरसात का मौसम होता है उससे पहले की जो कंडीशन होती है, बादल एकदम काले हो जाते हैं, चारों तरफ अंधेरा सा छा जाता है। ठीक है, लगता है कि नहीं लगता? और ऐसा लगता है कि बहुत भयंकर बरसात होने वाली है। तो उस स्थिति को देखते हुए यहां पर बना दिया है कि घन की तरह श्याम है, श्याम किसकी तरह? घन की तरह। तो श्याम जो है हमारा उपमेय है, ध्यान रखना। और यहां पर जो घन है जिसकी हम बात कर रहे हैं, ठीक है ना, इसकी तरह हम बता रहे हैं ना, इसके साथ में तुलना कर रहे हैं, तो यहां पर हम इसको कहेंगे उपमान। क्या कहेंगे बच्चों इसको? उपमान। तो उपमान हमारा पहले है इसमें, तो बन जाएगा घन श्याम है, बना लेंगे घन श्याम है, ऐसे लिख लेंगे घन श्याम है, ये होगा घन श्याम है, यानी श्याम जो है हमारा वो किसकी, किसके साथ कर रहे हैं, श्याम की तुलना हम घन की तरह, यानी घन से कर रहे हैं तो घन की तरह श्याम है, ऐसा आप समझिए इसको। और उदाहरण देखिए, उनमें और अच्छे से क्लियर हो जाएगा आपका। एक उदाहरण है आपका, जैसे चंद्र है इव मुखम। देखिए बच्चों, अब यहां पर देखो मुख की तुलना हम कर रहे हैं चांद के समान, यानी चांद की तरह है मुख, चांद की तरह हो सकता है, चांद की तरह है, तो यहां विशेषण विशेष्य वाली बात तो है नहीं, उपमान उपमेय की बात है यहां पर। तो यहां पर हम किसके साथ में कर रहे हैं, उपमा दे रहे हैं, चंद, चांद, चांद के साथ में उपमा कर रहे हैं हम, यानी चांद के साथ में हम तुलना कर रहे हैं भैया, और कुछ मिला नहीं तो चांद के साथ ही कर लें। जैसे कोई बहुत ज्यादा काला है तो उसकी तुलना किससे करेंगे, किसी ने कहा कि भैंस के समान काला है, भैंस के समान। कोई बहुत ज़्यादा गोरा है तो हम अंग्रेजों के साथ तुलना करते हैं, या दूध की तरह गोरा, ऐसा भी <laughs> कह सकते हैं, ठीक है ना, तुलना करते हैं, उपमा करते हैं उसकी हम। तो यहाँ पर चंद्र एवं मुखम तो बन जाएगा चंद्रमुखम। तो चंद्र हमारा क्या हो गया, उपमान हो गया भाई बच्चों, उपमान बन गया, चंद्रमुखम बन गया कि नहीं। इसी तरह से एक उदाहरण और लिख सकते हैं आप, कर्पूर, कर्पूर एवं गौरम, गौरम यानी गौर वर्ण होता है, गौरा यानी गोरा होता है, ऐसा मान लो, कर्पूर गौर है, गौर है, कर्पूर, कर्पूर यानी कपूर होता है ना इस तरह से, और गौरा का मतलब गौरा, गोरा गोरा, काला गोरा होता है ना। तो अब देखो हमने यहां तुलना किससे करी है, कर्पूर, कर्पूर एवं गौर है यानी कपूर के समान जो गोरा है, कर्पूर गौरम करुणावतारम, ये तो सुना होगा आपने बच्चों। <laughs> तो यहां पर कर्पूर एवं गौरा बन जाएगा, कर्पूर गौर है, ऐसे बन जाएगा कर्पूर गौरा यानी कपूर के समान जो गोरा है ऐसा। इसके अलावा एक और कर लीजिए भाई, शैल, शैल एवं उन्नत है, कोई बहुत उन्नत है, कोई बहुत महान है, तो किससे करेंगे तुलना फिर, खजूर के पेड़ से थोड़ी ना करेंगे भैया, पर्वत के समान महान है, उन्नत है, पर्वत के समान उन्नत है, तो शैल एवं शैल के समान उन्नत है, उपमान उपमेय की बात चल रही है यहाँ पर। तो यहाँ पर क्या होगा, शैल है इधर उन्नत है, तो यहाँ पर बच्चों गुण संधि हो जाएगी, तो बन जाएगा शैलोन्नत है, इस तरह से बनेगा, ध्यान रख लेना, शैलोन्नत, इस तरह से आपका ये रूप बनेगा। इसके अलावा और आप बना सकते हैं इसमें एक और, जैसे वज्र, वज्रम एवं कठोरम, वज्र के समान जो कठोर है, कठोर किसके समान है, वज्र के समान, तो वज्र तो नाम सुना होगा आपने, वज्र क्या है, वज्र इंद्र भगवान से संबंधित है वज्र, ठीक है, उनका अस्त्र था वज्र, वज्र का प्रयोग करते थे जब कोई आ, उनको लगता कि बहुत बड़ी घटना होने वाली है, कुछ बहुत बड़ा यहाँ पर संकट आ सकता है, तो उनके पास बहुत बड़ा एक आ, अस्त्र मानो उसको, क्या, वज्र, ठीक है। अब देखो यहां पर बन जाएगा वज्र कठोरम, वज्र कठोर, क्योंकि बहुत ज्यादा कठोर है वो वज्र, उसके प्रहार से बचना मुश्किल होता है, इसलिए उसकी तुलना हमने करी है वज्र के समान। कठोर की तुलना वज्र से करी है, या हम कहते हैं कि पत्थर के समान दिल है, दिल पत्थर के समान है। तो दिल जिसका बहुत ज़्यादा कठोर हो उसको हम तुलना करेंगे पत्थर, क्योंकि पत्थर कभी पिघल नहीं सकता, रो नहीं सकता, उसके आंसू नहीं आ सकते, उसमें दया भाव नहीं है, इसलिए हम कहते हैं कि बहुत ज़्यादा कठोर व्यक्ति है कोई, पत्थर दिल है इसका तो यार, पत्थर दिल है इसका तो, पत्थर दिल, ऐसे, ठीक है ना। इस तरह से आप यहाँ समझ सकते हैं। तो मैंने दो कंडीशन बता दी, विशेषण विशेष्य की कंडीशन आ गई, यहाँ पर हमारे उपमान उपमेय की कंडीशन आ जाती है। अब देखो इसमें आगे और भी उदाहरण मैं बताता हूँ आपको। अब इसको थोड़ा सा आप नोट करिए और इसको मैं मिटाता हूँ और आगे उदाहरण। चलिए बच्चों, हमारे जो और उदाहरण बचे हुए उनको भी हम जान लेते हैं। अब मैं जो उदाहरण बताऊंगा उपमान उपमेय पर आधारित ही बताऊंगा, लेकिन यहाँ पर अंतर थोड़ा सा ये रहेगा कि अब मैं जो उदाहरण बताऊंगा उनमें उपमेय शब्द हमारा पहले रहेगा, बस उपमेय पूर्व पद में रहेगा। इससे पहले के उदाहरणों में हमारा उपमान था पहले, लेकिन अब हमारा उपमेय पूर्व में आ जाएगा, बस इतना सा अंतर आपको समझना है। लिखिए, जैसे उदाहरण है हमारा, पुरुष है, पुरुष है व्याघ्र है इव। देखो इसमें हमारा क्या है, उपमेय पहले आ जाएगा, उपमेय हमारा उपमेय पहले आ जाएगा इसमें, बस इतना सा आपको ध्यान रखना है। तो बन जाएगा हमारा पुरुष व्याघ्र है, ऐसे बन जाएगा। अब यहां पर जो पहले हमारा पद आ रहा है वो उपमेय आ रहा है, इससे पहले के उदाहरण में उपमान पहले आ रहा था, केवल यही अंतर है, बाकी समास हमारा वो का वही रहेगा, विग्रह हमारा थोड़ा सा इस तरह से बदल जाएगा बस, ठीक है। स्थिति हमारी वही उपमान उपमेय की है। आगे और लिख लिया इसमें उदाहरण, आप देखो एक उदाहरण है इसमें, पुरुष है सिंह इव, इसी से बन जाएगा, रिलेटेड है, पुरुष है सिंह है इव, तो यहाँ क्या बनेगा, वही बन जाएगा पुरुष सिंह है, पुरुष सिंह है बन जाएगा। इसके बाद में एक उदाहरण आता है इसमें, मुखम, मुखम कमलम इव। अब यहां पर क्या है, मुख कमल की तरह है, तो यहां पर हमारा उपमेय पहले आ रहा है, बस इतना सा अंतर है, बनेगा हमारा मुख कमलम, मुख कमलम बनेगा, ठीक है, और कोई इसमें खास अंतर नहीं है। एक उदाहरण आता है इसमें, कर है, कर यानी हाथ होता है बच्चों, किस लयम इव। देखो हमारा जो हाथ है वो किशलय की तरह है। किशलय का मतलब होता है जो कोमल पत्तियां होती हैं, जैसे मान लो कोई पौधा है, पेड़ है, और उसमें जो नई नई कपलें निकलती हैं, नई नई पत्तियां निकलती हैं, उसमें बहुत ही सॉफ्ट होती हैं, ठीक है, तो उसके साथ में तुलना कर रहे हैं कि हाथ इतने कोमल हैं। अब किसके हाथ कोमल हैं वो तो आप जानते हैं, ठीक है। तो करह किशलयम इव, जो हाथ है वो किशलय की तरह है, किशलय की तरह है, किशलय आप जानते ही हैं। तो यहां पर बन जाएगा आपका कर किशलयम, क्या बनेगा बच्चों, कर किसलयम, ऐसे। तो ये हमारी स्थिति बन गई, यहाँ पर उपमेय आपको पहले मिल रहा है, बस इतना आपको ध्यान रखना है। इसके बाद में और भी उदाहरण है हमारे, उनकी थोड़ी सी हमारी कंडीशन चेंज हो रही है। उसमें क्या है, हमने आपसे कहा कि भाई रूपक अलंकार की कंडीशन रहती है तब हम इब की जगह एव करेंगे, समास हमारा कर्मधारय ही होगा। जैसे इसमें आ सकता है तप है एव धनम, इस तरह के उदाहरण आपके आएंगे, तो यहां भी आपका कर्मधारय समास होगा। वैसे इसमें जब अलग अलग प्रकार की बात करते हैं तो अवधारणा पूर्व पद कर्मधारय समास होता है, लेकिन हम वो डिफरेंस अलग अलग आपको प्रकार नहीं बता रहे, क्योंकि वैसे तो बहुत सारे प्रकार इसमें हम पढ़ सकते हैं, बट यहाँ पर इस तरह के हिसाब से हम प्रकार नहीं जान रहे, हम डायरेक्ट समास आपको सिखा रहे हैं, वो आप सीखिए। तप है एव धनम, तो यहाँ पर बन जाएगा आपका तपोधनम। क्या बन जाएगा बच्चों? तपोधनम, ऐसे, ठीक है ना। इसके बाद में एक और आप इसी तरह का देख सकते हैं, जैसे ज्ञानम एव औषधि ही, ज्ञानम एव औषधि, ज्ञान ही औषधि है, तो यहाँ एव नहीं आएगा, एव आएगा अब, ठीक है, ज्ञान ही औषधि है, तो यहाँ पर रूपक की स्थिति बन रही है, इसलिए यहाँ पर हमने एव नहीं किया, एव किया, तो यहाँ बन जाएगा ज्ञान औषधि ही, ऐसे ज्ञान औषधि ही, इस तरह से हमारा बन जाएगा। अब ये हमारे अलग तरह के उदाहरण हो गए। अब इसमें मैं दो उदाहरण और बताऊंगा आपको, उनमें क्या रहेगा, उनके अंदर आपको विशेषण दोनों तरफ मिलेंगे, दोनों तरफ विशेषण मिलेंगे। पहले तो हमने कहा कि भाई विशेषण विशेष्य मिलेंगे, लेकिन कुछ उदाहरण आपके ऐसे भी आ सकते हैं जिनमें दोनों तरफ विशेषण ही मिलेंगे आपके, हाँ, वहां भी आपका कर्मधारय समास हो जाएगा। अच्छा भाई ऐसा भी हो सकता है क्या? बिल्कुल हो सकता है, उदाहरण देख लो, आपको समझ में आ जाएगा। जैसे शुक्ल है च कृष्ण है च, देखो यहां पर शुक्ल और कृष्ण, शुक्ल यानी जानते ही आप, शुक्ल पक्ष होता है ना, एक कृष्ण पक्ष होता है, शुक्ल पक्ष तो सफेद हो गया, शुक्ल यानी और कृष्ण यानी काला हो गया, तो ये भी विशेषण है, ये भी विशेषण है, दोनों तरफ विशेषण की स्थिति बन रही है। ऐसी स्थिति में भी कर्मधारय समास होगा, तो बन जाएगा शुक्ल कृष्ण है, क्या बन जाएगा? शुक्ल कृष्ण है। ऐसे ही जैसे एक है हमारा शीतम च उष्णम च, शीतम च उष्णम च, तो शीत है और उष्ण है, तो शीतल यानी ठंडा है और गर्म है, ठंडा गर्म दोनों है तो दोनों ही विशेषण है आपकी, तो यहां बन जाएगा शीतोष्णम। मैं यहां लिख रहा हूं शीतोष्णम, इस तरह से बन जाएगा बच्चों, ठीक है। तो ये हमारा बन, यहां पर हमारा शीतोष्णम बन जाता है। अब शीतोष्णम कैसे बना? हमने कहा कि भाई दोनों तरफ आपके विशेषण यदि शब्द मिलते हैं तब भी हमारा कर्मधारय समास हो जाएगा। तो यहाँ पर देखो शीत है और उष्ण है, दोनों ही हमारे विशेषणवाची शब्द हैं, तो यहाँ पर भी हमारा कर्मधारय समास हो गया। अब शीत और उष्ण है तो यहाँ पर संधि होनी होगी हमारी कौन सी? गुण संधि, तो शीतोष्णम बना लिया हमने। इस तरह से हमारे सारे के सारे उदाहरण अच्छे से आपको समझ में आगे होंगे। हमने जो आपको आज समास समझाया था कर्मधारय समास यानी कि समानाधिकरण तत्पुरुष समास, ये एकदम क्लियर समझ में आ जाना चाहिए।
क्योंकि हमने बहुत सरल तरीका से बताया है आपको। हम जो भी टॉपिक यहाँ पर पढ़ाते हैं, जो भी समझाते हैं, वो बहुत सरल बताते हैं, ठीक है। क्योंकि आप अलग-अलग किताबों में आप पढ़ते होंगे, वहाँ आपको अलग चीज़ें मिल सकती हैं, कुछ अलग एक्स्ट्रा आपको बातें मिल सकती हैं, लेकिन हम यहाँ पर आपको बिल्कुल एकदम सही आपको फैक्ट और सही जानकारी के साथ में एकदम ऑथेंटिक चीज़ यहाँ पर लेकर आते हैं और उसको भी ट्रिक और सरल करके आपको बताते हैं, ठीक है, जिससे कि आप आराम से संस्कृत को समझ जाएं, जिसमें आपको बिल्कुल भी जोर नहीं लगे और संस्कृत आपके लिए टेंशन नहीं बल्कि मज़े के साथ में सीखने वाला विषय बन जाए। क्योंकि संस्कृत एक ऐसा विषय है, एक ऐसी भाषा है संस्कृत हमारी, जिसमें सबसे ज़्यादा नंबर लाए जा सकते हैं, ठीक है ना। क्योंकि इसमें फिक्स रहता है हमारा सिलेबस, हालांकि इसमें तो सिलेबस दिया नहीं उन्होंने कि फिक्स, केवल नाम दे दिए टॉपिक के, लेकिन आगे जब आप तैयारी करोगे तो वहाँ पे आपको फिक्स मिलता है कि ये शब्द रूप आएंगे, ये धातु रूप आएंगे, ये हमारे समास वगैरह हैं, या संधि में ये हमें पढ़ना है, ये सब कुछ हमारा फिक्स रहता है, इसलिए इसमें कोई दिक्कत नहीं आती है। केवल समझने पर जोर इसमें देना होता है, रट्टा लगाना पड़ता है, लेकिन ज़्यादा इसमें समझना होता है, रट्टा कम लगाना पड़ता है। और जहाँ रट्टे की आवश्यकता पड़ेगी वहाँ हमें चीज़ें रटनी भी पड़ेंगी दोस्तों। तो हमारी आज की क्लास पूरी हो जाती है बच्चों, कैसी लगी जरूर बताना। तरह से मित्रों लास्ट में हम कहना चाहेंगे कि तीन काम फ्री वाले जरूर करने हैं, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें, ठीक है। अगली क्लास में फिर मिलेंगे, तब तक के लिए अपना और अपनों का ध्यान रखें और अच्छे से तैयारी करते रहें। धन्यवाद सबके लिए, बेस्ट ऑफ लक एग्जाम के लिए और अग्रिम शुभकामनाएं एग्जाम के लिए। धन्यवाद। जय हिंद, जयतु भारतम, वंदे मातरम।